हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हलवाई स्टाइल Poori wale aloo sabji की रेसिपी। इसे बनाने के लिए आपको सिर्फ आलू, कुछ टमाटर और एक छोटी सी हरी मिर्ची की ज़रूरत पड़ेगी और इस सिर्फ इन्हीं चीज़ों से मिलकर आप एक स्वादिष्ट हलवाई स्टाइल आलू भाजी बना सकते हैं।
Poori wale aloo ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ पर छः बड़े आलू ले लिए हैं। इसके साथ ही हमने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और एक छोटी सी हरी मिर्ची ली है। बस इसके अलावा हमें ना तो प्याज चाहिए, ना लहसुन चाहिए, ना दही चाहिए, ना क्रीम मलाई, कुछ भी नहीं चाहिए। सिर्फ ये बेसिक चीज़ें ही हमें ले लेनी है। आलूओं को हमने अच्छी तरह से धोकर छील कर ले लिया है और इसके साथ ही हमने जो टमाटर लिए थे उन्हें भी धोकर कद्दूकस करके रख लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर उबले हुए आलू भी ले सकते हैं। फटाफट से अब हम सारे आलूओं को काट लेते हैं। आप यहाँ पर चाहें तो बिना छीले आलूओं को धोकर भी काट सकते हैं। आलू के पीसेस आप अपनी पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के टुकड़े काट लिए हैं। आप देख सकते हैं हमने सारे आलूओं को काट लिया है और अब हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक प्रेशर कुकर को गैस बर्नर पर चढ़ा दिया है। प्रेशर कुकर में हमने पाँच छः टेबल स्पून ऑयल डाल लिया है। आप यहाँ पर अपनी पसंद का कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम राई का तड़का लगाएंगे। हमने यहाँ पर आधा टीस्पून राई तेल में डाल ली है और जैसे ही राई कड़कड़ाने लगेगी तो हम उसके अंदर डाल देंगे आधा टीस्पून जीरा। जैसे ही जीरा तड़कने लगेगा हम इसके अंदर आधा टीस्पून हींग डाल लेंगे और इससे बहुत ही अच्छा अरोमा आता है। हींग डालने के तुरंत बाद हमने जो टमाटर कद्दूकस करके रखे थे वो भी इसमें डाल लेंगे ताकि हींग जले नहीं। और बर्नर को हम फुल फ्लेम पर ही रखेंगे और टमाटरों को अच्छी तरह से भून लेंगे। एक दो मिनट टमाटर को अच्छी तरह से भून लेने के बाद में इसके अंदर हमने यहाँ पर चौथाई टीस्पून सौंठ का पाउडर मिलाया है। अगर आपके पास ताज़ी अदरक अवेलेबल है तो इस समय आप अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से सौंठ का पाउडर भी इसमें डाल लें और इसे भी अच्छी तरह से भून लें। टमाटर अच्छी तरह से भुन चुके हैं और इसके अंदर हमने आधा टीस्पून नमक डाला है। नमक आप कम भी डाल सकते हैं और ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा भी डाल लें। इसके साथ ही चौथाई टीस्पून हल्दी का पाउडर इसमें मिला लिया और अब हमने इसके अंदर दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। आप लाल मिर्च कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें दो टीस्पून धनिया पाउडर भी डाल लेंगे। मसालों को टमाटर के साथ एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं और जब मसाले अच्छी तरह से भुन जाएंगे और अच्छी सी खुशबू उसमें से निकलने लगेगी तो हमने जो आलू काट कर रखे थे वो भी इसमें डाल लेंगे।
आलूओं को भी टमाटर वाले मसाले के साथ एक दो मिनट के लिए धीमी आंच पर भून लेंगे। और क्योंकि हमने यहाँ पर कच्चे आलूओं का इस्तेमाल किया है तो हम इसे एक दो सीटी आने तक पकाएंगे। और अगर आप यहाँ पर उबले हुए आलूओं का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको प्रेशर कुक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप खुले बर्तन में भी आराम से पका सकते हैं। जब तक आलू भुन रहे हैं, दूसरे बर्नर पर हमने पानी बॉईल होने के लिए रखा है ताकि हम इसकी ग्रेवी बना सकें। और जब तक पानी बॉईल हो रहा है, इसके अंदर हम कुछ मसाले डाल लेते हैं। ये मसाला है चाट मसाला। इससे इन आलूओं में बहुत ही अच्छा टेंगी टेस्ट आएगा और चटपटा स्वाद लगेगा। इसके साथ ही हमने यहाँ पर चुटकी भर गरम मसाला भी इस्तेमाल किया है और चाट मसाला और गरम मसाले को भी इसके साथ मिलाकर भून लेते हैं। पानी बॉईल हो चुका है और इन आलूओं में हम पानी को मिला लेते हैं। गर्म पानी हमें इसमें इतना ही डालना है जितनी हमें ग्रेवी रखनी है। आप अपनी पसंद से ग्रेवी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तो आप उसी हिसाब से इसमें गर्म पानी डालें और इन सारी चीज़ों को पानी के साथ अच्छी तरह से मिला लें और फिर अपने प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके दो विसल आने तक आलूओं को पका लें। आलूओं की क्वालिटी पर भी डिपेंड करता है कि आलू एक विसल में पकेंगे या दो विसल में, तो आप अपने हिसाब से इसमें एक या दो विसल आने तक इन्हें पका लें। दो विसल आने के बाद हमने अपने प्रेशर कुकर को ऑटोमेटिक प्रेशर रिलीज़ होने तक ऐसे ही रहने दिया और फिर इसे चेक कर लिया तो देखा कि आलू पक चुके हैं। अब लास्ट में इसके अंदर हमने एक हरी मिर्ची को बारीक काट कर इसमें मिला लिया। हरी मिर्ची को हमने पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि यह सब्ज़ी में गल जाती और अच्छी नहीं लगती। इसे इस तरह से जब ऊपर से कच्चा ही हम डालते हैं तो इसका जो क्रंच मुंह में आता है, इससे खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये थी आज की हलवाई स्टाइल Poori wale aloo sabji की रेसिपी, जो कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट्स के साथ हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। जाने से पहले वीडियो को ढेर सारा शेयर कर दें, लाइक कर दें और इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज़ हमारे चैनल पर अवेलेबल है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी हम नई नई रेसिपीज़ अपलोड करें तो उनका नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलता रहे।